सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पे आते हैं कि आप टाइम मैनेजमेंट कैसे करोगे IMU CET के अंदर में, ठीक है। तो ये जो चीज़ लिखी हुई है, जो मैंने 35, 35, 10, 30, 30 लिखा है, ये आपको एम करना है कि मुझे इतना ही स्कोर करना है एंड बहुत ईजी है स्कोर करना, मैं टाइम भी बताऊंगा। सबसे पहले जब आपका सफ़र शुरू होता है एग्जामिनेशन सॉल्व, एग्जामिनेशन हॉल में क्वेश्चन सॉल्व करने का, you have to start it with English part and आपको 25 मिनट्स मिल रहे हैं to get 35 marks and it is very important. And, uh, ये लाना ही लाना है आपको, मैं यहाँ पे मजाक नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ये सेक्शन इतना ईजी है कि मैं जब अपने टाइम पे एग्जामिनेशन दिया था I scored 40 out of 40, मजाक नहीं कर रहा हूँ, बहुत ईजी होता है ये चीज़, ठीक है। तो मैं आपको 25 मिनट्स दे रहा हूँ, वो भी ज़्यादा 20 मिनट में आपको 40 क्वेश्चन सॉल्व कर लेना चाहिए, क्योंकि बस आपको देखना है, टिक मारना है, ठीक है। तो 25 minutes and you have to score 35 year, ठीक है। उसके बाद आप जब इंग्लिश खत्म करोगे then you have to move on to aptitude part. Aptitude part में मैं आपको 40 दे रहा हूँ, 40 minutes and you have to do 35 question. अब फिर बोलोगे सर यहाँ पे फिर आपने वही कर दिया, ईजी है यार, and you are getting calculator for it, ठीक है। जो क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं वो आप सिर्फ कैलकुलेटर से ही कर सकते हो, it is very easy. And even आपके जीके के पोर्शन आ रहे हैं तो you have to just see and you have to just tick it, ठीक है। जीके का भी सिलेबस सब कुछ यहाँ पे अपलोडेड है ऑलरेडी एप्लीकेशन पे, you can just download it and आप उससे पढ़ सकते हो, जीके आपका वहां से कवर हो जाएगा, तो आराम से आपका जीके भी कवर होने वाला है यहाँ पे। तो you are getting 40 minutes and you have to score at least 35 out of 40, ठीक है। केमिस्ट्री पे फिर आगे बढ़ोगे, मूव ऑन करोगे, देन आपको 25 मिनट्स दे रहा हूँ एंड मैं आपको सिर्फ बोल रहा हूँ कि 10 स्कोर करो। अब केमिस्ट्री ना सबसे यूजलेस सब्जेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। आपको 20 नंबर का आता है and you have to read 4 books for it, ठीक है, जो कि सबसे बेवकूफ वाले हरकत है, ठीक है। मैं सब चीज़ एक्सप्लेन करूंगा एक एक चीज़, ठीक है, क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं, ठीक है। मैं जो बोल रहा हूँ वो ध्यान से सुनो, ठीक है। 4 किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है, you have to just solve the DPPs whatever have been given to you, उसमें से आराम से आप 10 क्वेश्चन कर लेके जाओगे, ठीक है। 20 क्वेश्चन होते हैं, 10 आपके सीधे सीधे ऑर्गेनिक से होते हैं, 2 से 3 आपके जनरल साइंस से होते हैं, जनरल साइंस जो आपने 10th तक पढ़ा है, एंड बाकी का आपका, अ, जो भी इनऑर्गेनिक है, फिजिकल है, उसमें से आता है। एंड किसी के पास इतना टाइम नहीं है सिर्फ 4 से 5 नंबर के इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए पूरा का पूरा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़े, किसी के पास टाइम नहीं है इतना, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको यहाँ लॉजिकल वे में चलना पड़ेगा। तो आप केमिस्ट्री को स्किप करके पढ़ना, आप सिर्फ और सिर्फ डीपी के ऊपर जाके भी इतना स्कोर कर सकते हो। 25 मिनट्स दे रहा हूँ 10 मिनट, अ, 10 क्वेश्चन करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे एक न्यूमेरिकल भी केमिकल काइनेटिक्स से मेरे टाइम पे आता तो मे भी आपको भी मिल जाए। अब केमिस्ट्री के बाद मैं आपको चॉइस दूंगा कि आपको फिजिक्स करना है या फिर मैथमेटिक्स करना है। मैं अगर रहता तो मैं फिजिक्स पे जाता, और मैं गया भी हूँ अपने टाइम पे, एंड देन मैथ्स पे जाता, क्योंकि फिजिक्स में थ्योरेटिकल ज़्यादा होते हैं, एंड इवन अगर न्यूमेरिकल भी आ रहा है तो it will be easier than the mathematics, ठीक है। तो फिर मैं जाऊंगा फिजिक्स पे। फिजिक्स पे मैं आपको दे रहा हूँ 45 मिनट्स एंड मैं आपको बोल रहा हूँ कि 50 में से आप सिर्फ 30 स्कोर करो। काफ़ी डिसेंट नंबर ऑफ क्वेश्चन दे रहा हूँ मैं कि आप उसको सॉल्व करोगे, एंड मैं फिर बताता हूँ आप कहाँ पे आके खड़े हो गए, ठीक है। एंड देन उसके बाद आप फिर 45 मिनट से ये खत्म करके and then you will go last 45 minutes आप दोगे मैथमेटिक्स को, ठीक है। आप थोड़े थोड़े दो दो तीन तीन मिनट यहाँ पे बचा सकते हो इन सब चीज़ों में, ताकि एक बार लास्ट में पूरा एक ओवरव्यू आप कूद कूद के देख सकते हो इधर से उधर। मेन मोटिव मेरा क्या है कि आप जो 180 मिनट मिल रहा है आपको, ठीक है, 180 मिनट्स मिल रहा है, उसमें आप सारे क्वेश्चन देख लो। ऐसा नहीं कि 180 मिनट में आप सिर्फ 150 क्वेश्चन तक पहुंचो और आखिरी के 50 क्वेश्चन मैथमेटिक्स में आप देख ही ना पाओ, क्योंकि सर मेरा मेरे को आता ही नहीं है। अगर नहीं भी आता है ना तो भी 10 क्वेश्चन आप आराम से कर लेके जाओगे, क्योंकि मैथमेटिक्स ईजी क्वेश्चन भी आते हैं, मॉडरेट भी आते हैं, टफ तो आता ही नहीं है, ईजी टू मॉडरेट है, ईजी वाले एटलीस्ट कर लोगे। तो मेरा मेन मोटिव किसी भी एग्जामिनेशन के लिए यही रहता है कि that you have to see each and every question, ठीक है। क्या पता आपने वो जो क्वेश्चन नहीं देखा होगा वो काफ़ी ईजी होगा एंड आप कर लेके जाओगे, इसलिए time management is very important. अब देखते हैं आपका कितना होता है यहाँ पर, ठीक है, 25, 25, 50, 40, 90 एंड 45, 45, 90, ये आपके 180 मिनट्स, चलो ये तो हो गया। उसके बाद इस पे आते हैं 35, 35, 70, 10, 80 एंड 60, 140, ठीक है, 140 मार्क्स पे आके खड़े होते हो आप, ठीक है। अब मैं ये कंसीडर कर रहा हूँ आपने कोई गलती नहीं करी, क्योंकि यार ऑलरेडी मैंने बहुत कम कम क्वेश्चन यहाँ पे दिया। अगर आपने गलती कर भी दिया मे बी, चलो ठीक है, तो आप कहाँ कितने पे आके खड़े होते हैं, 130 या फिर 125 टू 130 पे आके खड़े होते हैं, ठीक है। एंड 125 टू 130 में you are going to get a decent rank. Decent rank इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे Merchant Navy में अगर मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ तो मुझे IMU CET में ऑल इंडिया रैंक स्कोर 1 नहीं करना है। I am totally focused on sponsorship, मैं स्पॉन्सरशिप अच्छा क्रैक करूंगा and I will get a good decent rank और एक अच्छे कंपनी में और एक अच्छे कॉलेज में एडमिशन लूंगा डीएनएस में। I am not going to take admission in IMU ताकि मुझे IMU CET में रैंक 1 लेके आना पड़ेगा, 1000 के अंदर में लेके आना पड़ेगा। Decent rank is any rank less than 4000, आराम से इतने में आ जाएगा, ठीक है। तो this is the time management you have to follow during the examination. You are going to get more videos एक एक सब्जेक्ट पे कि कौन से सब्जेक्ट में कौन सा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डिफिकल्टी लेवल यार ऑलमोस्ट अब हर जगह पे इजी टू मॉडरेट ही रह गया है, कोई ऐसा नहीं है कि टफ आता है, कुछ भी नहीं है, सब इजी टू मॉडरेट में ही रिलाई करता है, ठीक है। उसके बाद टाइम मैनेजमेंट आप सीख चुके हो एंड आप इतने पे आराम से एक डिसेंट रैंक ला रहे हो एंड स्पॉन्सरशिप पे आपको फोकस करना है, यही पॉइंट था मेरा। एंड होपफुली आपको IMU CET समझ में आ गया होगा कि क्या है, कैसे पैटर्न है, सब कुछ उसके बारे में। छोटा सा एक क्विक ओवरव्यू देता हूँ कि अगले साल का IMU CET कैसा है। जून के फर्स्ट वीक में IMU CET होने वाला है, मई के महीने में स्टार्टिंग में ही APPLICATION FORM आ जाएगा, उसके बाद आपको फिल करना है एंड देन उसी महीने के उसमें आपको एडमिट कार्ड भी मिल जाएगा एंड देन एंड में एक आपको मॉक टेस्ट भी मिलेगा IMU की तरफ से and then first week of June में आपको एग्जामिनेशन देना होगा। तो you have to be ready for that. कोई भी ट्वेल्थ जो ट्वेल्थ अपीयरिंग बच्चा है जो ये वीडियो देख रहा है, you guys can also fill that, वही आपको फिल करना है, वही आपका अगला एम है। But along with the IMU CET आपको स्पॉन्सरशिप भी लेके चलना है। स्पॉन्सरशिप के लिए नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना जब भी अपलोड होता है। Thank you for watching this video.